नमस्कार दोस्तों नमय शिवाय जीवन जोती चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ दोस्तों आज मैं बात करूंगी हर प्रबोधिनी एकादशी के विशय में जिसे की देव उठनी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है चातुर माज शयन करने के बाद भगवान विश्नुजी इसी दिन अपनी निद्रा से जागते हैं और यह एकादशी अत्यंत ही महत्वपूर और अत्यंत ही शुभ फल परदान करने वाली एकादशी मानी जाती है जो की बहुत ही पुन्य फल को देने वाला बताया जाता है तुलसी विवा का आयोजन करने से हमें कन्यादान के बराबर फल की प्राप्ती होती है तो इस वीडियो में आप लोग जानेंगे कि दे उठनी एकादशी कब है और तिथी कब से कब तक है इस दिन राहुकाल इत्यादी कब है और शुभ योग आपको कपराप्त हो रहा है साथ में आप तुलसी विवा का आयोजन कब करा सकते हैं और तुलसी माता यदि आपके घर रामा तुलसी है या श्यामा तुलसी है तो किस तुलसी जी से आप भगवान विश्णु जी का विवाह कराए भगवान विश्णु जी के किस रूप से आप तुलसी जी का विवाह कराएं साथ में आप ये भी जानेंगे कि यदि किसी भी कारणवस आप माता तुलसी जी के विवाह का आयोजन नहीं कर पा रहे हैं तो आप किस तरह से तुलसी विवाह का उत्सों मनाएं और तुलसी विवाह का संपूर्ण पुन्य फल प्राप्त करें तो बिना विवाह का आ पुरुस हो, बच्चे हो, मतलब ऐसे बच्चे जो ब्रत धारण कर सके, बहुत छोटे बच्चे नहीं, तो ब्रत जरूर धारण करना चाहिए, इस दिन अनग्रहन बिलकुल नहीं करना चाहिए, और इस दिन भगवान विश्णू जी के जागने पर उनका पूजन अर्चन और हमें एक प्रकार से उत्सव करना चाहिए, कि आज भगवान विश्णू जी अपनी निद्रा से जगे हैं, और हमें आशिरवाद प्रदान करें, तो आईए सारी बाते हम लोग जानेंगे, तुलसी बिवाह और हर प्रभुधनी एकादशी के विशह में, सबसे पहले आईए तिथी जान लेते हैं, और हर प्रभुधनी एकादशी किस दिन है, ये सारी बाते जान लेते हैं, फिर तुलसी बिवाह के विशह में बात करूँगी, तो आप लोग अंत तक बने रहिएगा, चैनल पे अदिया आप पहली बार है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा वीडियो पसंद आता है, तो इसे एक लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में ओम नमो भगवते वासु देवाए अवश्य लिखिएगा दोस्तों, दोस्तों इस वर्स 2023 में हर प्रभुधनी एकादशी अर्थादे उठनी एकादशी 23 नौंबर दिन गुरुवार को धारड की जाएगी, तिथी की शुरुवात हो जाएगी 22 नमबर को रात्री में 11 बच कर 4 मिनट पर, और तिथी समापत होगी 23 नमबर को रात्री में 9 बच कर 2 मिनट पर, इस दिन सुर्योदय होगा 6 बच कर 49 मिनट पर, और सुर्यास्त होगा 5 बच कर 36 मिनट पर, उधिया त शुब मुहूर्थ है अभिजीत मुहूर्थ है सुबह 11 बचकर 51 मिनट से लेकर 12 बचकर 34 मिनट तक अमरित काल मुहूर्थ आपको प्राप्त हो रहा है 12 बचकर 44 मिनट से लेकर 2 बचकर 15 मिनट तक ब्रह्म मुहूर्थ 5 बचकर 13 मिनट से 6 बचकर 1 मिनट तक तो ये सारे शुब तो आपा तुलसी जी गविधिविधान से पूझा करें, और देखिए दोस्तों जितनी एकादशी पड़ती है, प्रतेक मया में जो एकादशी पड़ती है, हम लोग माता तुलसी को इस दिन जल अर्पित नहीं करते हैं, लेकिन तुलसी विवाह के दिन यदि आप विवाह का आयोजन कर रहे हैं, तो आप माता तुलसी जी को सनान भी करा सकते हैं, उन्हें हल्दी, सिंदूर, इत्यादी चढ़ा सकते हैं, महदी चढ़ा सकते हैं, मतलब पूरी स्रिंगार की सामगरी उन्हें अर्पित कर सकते हैं, सपर्स कर सकते हैं, तो ये सारे कारे आप तुलसी वि पूरे दिन आप लोग फलाहारी ब्रत भी धारड कर सकते हैं नमक सेधा नमक का सेवन भी कर सकते हैं इस तरह से ब्रत धारड कीजिए संध्या के समय तुलसी विवाह का आयोजन करना सबसे उत्तम होता है और संध्या के समय ही तुलसी विवाह का आयोजन किया जाता है मैं साथ बात में ये भी बता दू कि यदि आप माली जे एकादशी तिथी पर किसी कारणवस तुलसी विवा का आयोजन नहीं करवा पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, तो आप द्वादशी तिथी पर भी कर सकते हैं। बता दू कर सकते हैं, अकेले उनकी मतलब अकेली की प्रतिमा होनी चाहिए, तब आप तुलसी विवा संपन्ड करा सकते हैं। किसी भी कारणवस यदि आप तुलसी विवाह का आयोजन नहीं करा पाते हैं तो आप किस तरह से विवाह का संपूर पुन्यफल प्राप्त करें देखिए यदि ऐसा है तो आप इस दिन संध्या के समय असनानादी कर लें फिर से आप सुक्ष बस्त धारण कर लें भगवान व तुलसी जी का जो अस्थान है उसे सबसे पहले आप सजा लें रंगोली इत्यादी बना दें या फिर जैसे आप सजा सकें वैसे तो मंडब सजाने का विधान होता है गन्य को चारो तरब से लगाकर मंडब बनाया जाता है विवाह का आयोजन करने के लिए लेकिन आप नही करेंगे माता तुलसी जी को आप चुंदरी अर्पित करें यदि माता तुलसी जी आपकी बहुत मतलब बड़ी ब्रिच्छ है जैसे बड़ा पौधा है तो आप माता तुलसी जी के ऊपर भी चुंदरी हलकी चुंदरी उढ़ा सकते हैं यदि बहुत ही नाजुक हैं बहुत ही प्रेंदी, आलता, इसके बाद जितने भी आपके पास स्रिंगार हैं, 16 स्रिंगार हैं, जितने भी आपके पास स्रिंगार हैं, आप माता तुलसी जी को अरपित करें, उसके बाद आप इस तरह से भाव रखें कि आज माता तुलसी जी के विवाह के उपलक्ष में हम माता तु जैसे सिंदूर अर्पित करना एक अलग चीज हो गई सामगरी के साथ माता तुलसी जी के जड़ी में पतियों में आप पीला सिंदूर को ही सिंदूर माना जाता है। प्रजलित करें गी का एक दीपक आप प्रजलित करके रखें, चाहे तो नव दीपक की ग्यारह दीपक भी आप प्रजलित कर सकते हैं। और माता तुलसी जी के समक्ष आप धूप प्रजलित करें, भोग इत्यादी लगाने के बाद बैठ कर माता तुलसी जी के मंत्रों का आप जब करें, उनकी आरती करें, पूरे परिवार मिलकर विधी विधान से माता तुलसी जी की आरती करें, और माता तुलसी जी के ब्रिक् प्रिय मंत्र और महा मंत्र है आप जब कर सकते हैं तो इस तरह से पूरे परिवार मिलकर मता तुलसी जी के विवाह का उत्सव मनाएं और उसके बाद जो भोग प्रसाद आपने अर्पित किया है बाद में आप पूरे परिवार मिलकर उसे ग्रहण करें तो इससे भी आपको त तुलसी विवा करने का संपूर्ण पुनफल प्राप्त हो जाएगा जितनी भी सामगरी आपने चड़ाई है साम के समय उसे आप रात में वहां से तुरंत ना हटाएं सुबह आप उन सब सामगरी को हटा कर उसे प्रसात के रूप में माताय बहने सुहा की जो सामगरी है कुछ स्वयम धारण करें और कुछ दान भी कर सकती है माता तुलसी जी को जो आपने वस्तर अर्पित किया है उसे स्वयम धारण करने से आपने पास रखने से आपके घर में सुक सम्रिधी बढ़ती है धन धाने बढ़ता है आपका सौभाग्य बढ़ता है तो इस तरह से ये ही पुण्य को देने वाला कार्य है तो बहुत से ऐसे भाइबहन हैं जो तुलसी विबादा का आयोजन नहीं करा पारा हैं विधी विधाल से तो इतना कार्य बहुत ही आसानी से आप लोग कर सकते हैं जैसे हम प्रतेख, बढ़त में, त्योहार में ये सारे कारे करते हैं श् शुब दिन है और यदि आप नहीं कर पाते हैं तो द्वादसी तिति को भी आप ये कार्य कर सकते हैं तो आज मैं बात कर रही थी एकादसी व्रत के विशे में और माता तुलसी जी के विवाह के विशे में कि यदि आप नहीं करा पाते हैं तो इस तरह से आप करके अपना पुन्यफल प्राप्त कर सकते हैं इससे माता तुलसी जी प्रसन्न होंगी तो आगे माता तुलसी जी के विवाह का आयोजन किस प्रकार से करें सारी विधी मैं आगे वीडियो में दूंगी आज की वीडियो यहीं तक थी फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद नमय शिवाए हर हर महादेव